दोस्तों काफ़ी न्यू क्रिएटर्स इस settings के बारे में नहीं जानते हैं। जैसे कि एक YouTube channel क्रिएट करने के बाद कुछ settings होता है, कुछ settings आपको सेट करना होता है तो भी जाके आपकी वीडियो पर views आना शुरू होता है। लेकिन काफ़ी ज़्यादातर क्रिएटर्स क्या करता है कि इन जो setting होता है इन settings को सेट नहीं करते हैं और जब वीडियो अपलोड करते हैं, वीडियो अपलोड करने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा 7 से 8 views आता है और उसके बाद वीडियो में views रुक जाता है। तो एक चैनल के लिए ये जो settings है ये काफ़ी मैंडेटरी है। जब तक आप ये settings नहीं करोगे तब तक आपके वीडियो में views कभी भी नहीं आएंगे। इसलिए भाई ये settings करना बहुत ही ज़रूरी है। हर एक न्यू क्रिएटर्स के साथ ये प्रॉब्लम होता है। जैसे कि जब फर्स्ट टाइम एक youtube channel किसी ने अगर क्रिएट करता है तो क्रिएट करने के बाद इतना नॉलेज नहीं होता है YouTube के लिए कि YouTube पर क्या-क्या settings ऑन करना पड़ता है, क्या-क्या settings ऑफ रखना होता है, इन चीज़ों में मतलब फोकस नहीं होता है, इसलिए वीडियो में views नहीं आता है। और देखिए और एक बात है, आपके माइंड में एक सवाल हो सकता है कि आप तो मेरे जैसी एक न्यू क्रिएटर से, भाई देखिए मेरा और एक चैनल है जिस चैनल से मेरा अर्निंग हो रहा है और मैं इसलिए ये बात मेंशन कर रहा है कि काफ़ी लोग मतलब काफ़ी जल्दबाजी करते हैं कि आप तो मेरी जैसी क्रिएटर से तो आपका बात मतलब क्यों सुनूं, इसलिए मैं ये बात मेंशन किया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए ये जो setting है ये setting ऑन करने के लिए देखिए ये काफ़ी मैंडेटरी है और मतलब एक एक settings की मतलब वजह क्या होता है मैं साथ में ये भी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो मैं स्क्रीन रिकॉर्ड के माध्यम से आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ। आप लोग स्क्रीन रिकॉर्ड जो है फॉलो कीजिए। जैसे कि मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड ओपन किया है और यहाँ आप फॉलो कीजिए और 5 setting ऐसे मतलब जो सबसे ज़रूरी होता है ये 5 settings के बारे में आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ और साथ में दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो बिना स्किप करते हुए पूरा वीडियो देखिए तो भी जाके आप समझ पाएंगे कि सच में आपका गलती है या YouTube का गलती है। तो इन settings करने के लिए सबसे पहले आपको YouTube ओपन करना है। चलिए मैंने YouTube ओपन कर लिया है। YouTube ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए आप देख सकते हो कि YouTube की जो लोगो है, लोगो पर सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप लोगो पर क्लिक करेंगे उसके बाद यू आर चैनल पर आपको क्लिक कर देना है। यू आर चैनल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन आप देख सकते हो, जैसे कि यहाँ देखिए एक पेंसिल आइकन है। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस पेंसिल आइकन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पेंसिल आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए मेरे चैनल पर ये settings मैंने ऑलरेडी कर रखा है और ज़्यादातर क्रिएटर्स ये settings बिल्कुल ऑन नहीं करते हैं।
कौन सा सेटिंग है और क्या ऑफ करना है और क्या ऑन करना है। नीचे देखिए keep all my subscription private, ये काफ़ी मतलब क्रिएटर्स की जो चैनल है ऑन होता है। नीचे और एक ऑप्शन देखिए keep all my save playlist private, ये भी ऑन रहता है। तो ये दोनों ऑफ कर लेना है। इसका मतलब क्या है मैं साथ में बताने वाला हूँ। तो ये मैंने ऑफ कर लिया है, आप भी ऑफ कीजिए। देखिए keep all my subscription private, यानी कि आप जो जो चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, जिन चैनल को फॉलो करके आप आपके चैनल पर वीडियो अपलोड करते हो, तो अगर ये आप ऑफ नहीं करते हो तो जो ऑडियंस आपकी वीडियो वॉच करता है, इन ऑडियंस मतलब पता लगा सकता है कि आप किन किन चैनल फॉलो करके आपके चैनल पर आप वीडियो अपलोड करते हो। तो ये जो चीज़ है आपको मतलब ऑडियंस को बिल्कुल नहीं पता लगाना चाहिए। नीचे जो है keep all my save playlist private, यानी कि आपकी जो मतलब जो प्राइवेट प्लेलिस्ट है ये आपको मतलब जो है मतलब ये ऑफ करके रखना चाहिए, ऑडियंस को नहीं देखना चाहिए। ये एक सेटिंग सबसे मस्ट इम्पोर्टेंट है और उससे भी और भी इम्पोर्टेंट settings होता है जिस settings के थ्रू आपकी वीडियो पर ज़्यादातर व्यूज़ आने के चांसेस होता है। तो ये जो बाकी जो सेटिंग है, बाकी सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों सिंपली एक न्यू टैब ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको टाइप करना है studio studio dot YouTube dot com. दोस्तों इतना ही टाइप करना है, studio dot YouTube dot com. उसके बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन आप देख सकते हो कि कंटिन्यू टू स्टूडियो, ये जो ऑप्शन है इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि YouTube की जो मतलब डाटाबेस डैशबोर्ड है, डाटा डैशबोर्ड कुछ इस तरह ओपन होता है आपके सामने। तो एक छोटा सा settings के आइकन आप देख सकते हो, नीचे की तरफ मैं ज़रा जूम करता हूँ और आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ दोस्तों देखिए एक settings की आइकन है, तो इस settings के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इस settings के आइकन पर क्लिक करेंगे तो ज़्यादातर मैं आपको मैं इतना तो कह सकता हूँ कि 100 में से 90% लोग ये settings करते, सॉरी 60% लोग ये सेटिंग करते हैं और 40% लोग सेटिंग नहीं करते हैं। और जो लोग settings नहीं करते हैं इन लोगों की चैनल पर ज़्यादातर views नहीं आता है। तो सबसे पहले यहाँ देखिए कुछ ऑप्शंस आए हैं, जैसे कि आ, यहाँ आप देख सकते हो चैनल, अपलोड डिफ़ॉल्ट्स और परमिशन, ये तीनों settings होता है। तो ये तीनों settings कैसे करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ दोस्तों आपको सिंपली यहाँ देखिए एक ऑप्शन आप देख सकते हो। चलिए यहाँ मैं दूसरा उंगली टच हो चुका है।
तो दोस्तों यहाँ आपको सबसे पहले चैनल पर क्लिक करना है, जैसे यहाँ आप देख सकते हो। चैनल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ तो कुछ कीवर्ड है, ये आपके चैनल जो है सर्च में लाने के लिए यहाँ पर कीवर्ड डालना होता है और आप जिस कैटेगरी में वीडियो अपलोड करते हैं उस कैटेगरी के रिलेटेड यहाँ कुछ कीवर्ड आपको फिल करना होता है, तो भी जाके आपके चैनल जो है रैंक करता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन आप देख सकते हो एडवांस। तो सिंपली आपको क्या करना है कि एडवांस पर क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ एडवांस पर क्लिक करता हूँ। दोस्तों जैसे आप एडवांस पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए तीन ऑप्शंस दिया गया है, जैसे कि मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। जैसे कि यहाँ देखिए तीन ऑप्शंस दिया गए हैं, तो ये तीनों ऑप्शंस क्या है और क्या मतलब इस ऑप्शन से क्या काम करता है। सबसे पहले देखिए yes set this channel is made for kids, I always upload content that is made for kids. अगर दोस्तों आप क्या करते हैं कि काफ़ी लोग ये गलतियां करते हैं कि देखिए वीडियो जो है मतलब एटीन साल जो है मतलब अठारह साल की ओवर लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं, लेकिन यहाँ सिलेक्ट करते हैं yes set this channel made for kids, यानी कि बच्चों के लिए किड्स। अगर आप बच्चों के लिए वीडियो बनाते हो तो सबसे फर्स्ट सेटिंग येस करना है। सेकंड जो है देखिए no this no set this channel as a not made for kids, I never uploaded content this made for kids. तो दोस्तों अगर आप बच्चों के लिए वीडियो अपलोड नहीं करते हो तो आपको बीच में जो ऑप्शन है मिडिल में वही आपको चूज करना है। नीचे देखिए थर्ड जो है I want to review this settings for every video. अगर आप चाहते हो कि हर एक वीडियो में ये settings मतलब करके अपलोड करना है वीडियो, तो आप थर्ड नंबर ऑप्शन चूज कर सकते हो। जैसे कि कभी आप बच्चों के लिए वीडियो अपलोड करते हो, कभी आप 18 साल ओवर के लिए वीडियो आ, के लिए अपलोड करते हो, तो ये आप बार-बार मैन्युअली आप सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों मिडिल में जो ऑप्शन है यह आपको चूज़ करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली दोस्तों यहाँ क्लोज कर देना है। चलिए मैंने क्लोज कर दिया है। उसके बाद दोस्तों मेन जो सेटिंग है, मेन सेटिंग अभी भी बाकी है, तो काफ़ी लोग ये मेन settings नहीं करते हैं और इसलिए वीडियो में views नहीं आता है। तो फिर से इस settings पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे इस settings पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ देखिए अपलोड डिफ़ॉल्ट, तो अपलोड डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करना है। अपलोड डिफ़ॉल्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कि कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने डिस्प्ले होता है। सो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, जैसे कि दोस्तों यहाँ देखिए चैनल पर चला गया, तो चलिए मैं अपलोड डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो, तो अपलोड डिफ़ॉल्ट पर मैंने क्लिक किया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए कुछ settings दिया गया है, जैसे कि यहाँ देखिए एडवांस settings. तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ देखिए एडवांस settings, ये जो एडवांस settings है, एडवांस settings पर आपको क्लिक करना है। चलिए क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ जो मेन settings है, मेन settings यहाँ है।
तो यहाँ तीन settings ऐसे देखने को मिलता है जहाँ से मतलब अगर आप सेटिंग नहीं करते हो तो आपके वीडियो में बिल्कुल views नहीं आएंगे। सबसे फर्स्ट जो है दोस्तों यहाँ देखिए कैटेगरी। कैटेगरी पर अगर आप क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ वीडियो ज़रा थोड़ा बहुत लंबा हो सकता है, लेकिन वीडियो आप ध्यान से समझ लीजिए कैटेगरी क्या होता है। दोस्तों मान लीजिए आप टेक रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हो और यहाँ देखिए कैटेगरी में सबसे पहले आपको मैं बता दूं auto vehicle, comedy, education, entertainment, film and animation, gaming, how to style, music, news and politicals. और यहाँ और भी आप देख सकते हो, जैसे कि मैं फिर से एक बार क्लिक करता हूँ। यहाँ देखिए नीचे के science and technology, pets and animals, sport, travels and events. तो मान लीजिए आप टेक रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हो और आपने गेमिंग सेलेक्ट किया है, तो YouTube ने क्या समझता है कि आप गेम वीडियो अपलोड करते हो, गेमिंग वीडियो अपलोड करते हो। तो गेमिंग के लिए जो ऑडियंस होता है, इन ऑडियंस के सामने आपकी जो वीडियो है YouTube ने रिकमेंड करता है। तो क्या आप ज़रा मतलब सोच लीजिए कि कि आप जो टेक रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हो, क्या गेमिंग रिलेटेड ऑडियंस आपकी वीडियो वॉच करेगा? बिल्कुल ही नहीं। इसलिए काफ़ी लोग मतलब ये गलतियां करते हैं। जिस कैटेगरी में आप वीडियो अपलोड करते हो उसी कैटेगरी यहाँ सिलेक्ट करना है। यहाँ सिलेक्ट करने के बाद क्या होता है कि YouTube की जो एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम को एक पॉजिटिव सिग्नल जाता है कि ये बंदा इस कैटेगरी में वीडियो अपलोड करने वाला है। तो जब आप वीडियो अपलोड करते हो तो YouTube ने उसी ऑडियंस के सामने आपकी वीडियो रिकमेंड करता है। यह तो आप बात समझ लिया। अगर आप टेक रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हो तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी आपको चूज़ करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ और भी आप देख सकते हो, जैसे कि दोस्तों वीडियो लैंग्वेज, जैसे कि मान लीजिए वीडियो लैंग्वेज, यहाँ देखिए वीडियो लैंग्वेज मैं आपको बता दूं, यहाँ देखिए वीडियो लैंग्वेज। तो वीडियो लैंग्वेज से क्या फर्क पड़ता है आपके चैनल पर। मान लीजिए आपके चैनल पर आप इंग्लिश में वीडियो में बात करते हो और वीडियो जो है यहाँ आपने हिंदी सिलेक्ट किया है या सिलेक्ट नहीं किया है, तो होता क्या है कि जब वीडियो आप अपलोड करते हो तो आपके वीडियो में मान लीजिए आप इंग्लिश में बात करते हो तो इंग्लिश जो लोग इंग्लिश में वीडियो वॉच करता है वही लोगों के सामने YouTube ने आपकी वीडियो जो है रिकमेंड करता है। तो क्या आप हिंदी भाषा इंग्लिश वालों को समझ में आता है? बिल्कुल ही नहीं। इसलिए ये चीज़ मतलब काफ़ी न्यू क्रिएटर्स गलती करता है। जिस लैंग्वेज से आप वीडियो में बात करते हो वही लैंग्वेज यहाँ चूज़ करना है। जैसे कि वीडियो लैंग्वेज यहाँ आप देख सकते हो मैंने हिंदी सिलेक्ट किया है। नीचे एक और सेटिंग देखिए, title and description, description language. काफ़ी लोग क्या करते हैं, जैसे कि हिंदी सिलेक्ट कर लेते हैं और टाइटल और डिस्क्रिप्शन में ज़्यादातर क्रिएटर्स इंग्लिश में टाइप करते हैं। तो इंग्लिश में और हिंदी में टाइप करने का फ़र्क क्या पड़ता है आपको पता है। जैसे कि YouTube की जो एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम पर जब सिग्नल चला जाता है तो ज़्यादातर इंग्लिश में ही सिग्नल चला जाता है, क्योंकि YouTube की जो एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम को मुझे लगता है कि सिर्फ इंग्लिश ही समझ में आता है। इसलिए जो भी मतलब आप वीडियो जब वीडियो अपलोड करोगे, टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन और टैग टाइटल जो भी आप लिखेंगे इंग्लिश में लिखिए, तो भी होता क्या है कि आपकी जो वीडियो है ज़्यादातर मतलब सर्च में आ सकता है। इसलिए दोस्तों ये जो settings है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और सबसे मस्ट जो इम्पोर्टेंट है यहाँ कैटेगरी, तो ये आपको चूज़ करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए सेव, सेव पर क्लिक करना है। तो मेरा ऑलरेडी सेव है, मैंने क्लोज पर क्लिक, क्लिक कर दिया है। तो दोस्तों I hope ये वीडियो काफ़ी आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा है जरूर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जो भी राय है आप बताना है। तो वीडियो आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट किसी अनदर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।